हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Kolkata Knight Rider versus Lucknow Super Giants के बीच आईपीएल का जो अगला मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे यहाँ से कौन से प्लेयर बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों इस मुकाबले में आप सभी को बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही होगी टीम बनाते समय, क्योंकि दोनों टीम्स के बहुत सारे प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग दोस्तों पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे, उसके बाद स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन भी जानेंगे। तो बात कर लेते हैं पहले एनालिसिस के ऊपर। तो दोस्तों गौर कीजिएगा, ये जो मुकाबला है चौदह अप्रैल को दोपहर में साढ़े तीन बजे से स्टार्ट हो जाएगा और ग्राउंड की बात करें तो ईडन गार्डन कोलकाता में यह मुकाबला खेला जाएगा, जो कि कोलकाता नाइट राइडर का होम ग्राउंड है और इसी ग्राउंड पर कोलकाता की टीम पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं इस ग्राउंड के पीछे रिपोर्ट के ऊपर। तो अभी तक इस ग्राउंड पर दोस्तों सत्तासी मुकाबले खेले गए हैं T के, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम सैंतीस मुकाबले जीती है और चेस करने वाली टीम पचास मुकाबले, जिसमें से दोस्तों एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पर देखा गया है एक सौ चौंसठ के आसपास और हाईएस्ट स्कोर दोस्तों चेन्नई सुपर किंग दो सौ पैंतीस रन बनाई है और लोएस्ट स्कोर यहाँ पर आरसीबी का है जो कि उनचास रन पर ऑल आउट हो गए थे। स्कोरिंग पैटर्न देखा जाए तो दोस्तों डेढ़ सौ के नीचे सत्ताईस बार स्कोर बना है, एक सौ पचास और एक सौ सत्तर के बीच में अट्ठारह बार, एक सौ सत्तर और एक सौ नब्बे के बीच में सत्ताईस बार और एक सौ नब्बे के ऊपर इस ग्राउंड पर पंद्रह बार स्कोर जा चुका है। और जो पिछला मुकाबला इस ग्राउंड पर खेला गया इसी सीजन, जिसमें कोलकाता दो सौ आठ रन की टारगेट दी थी और हैदराबाद दो सौ चार रन ही बनाने पाया और उस मुकाबले में कोलकाता चार रन से जीती थी। तो दोस्तों जो पिछला मुकाबला हुआ वो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच हुआ, जिसमें दोस्तों आपको बैट्समैन पर ज़्यादा फोकस करना है। और इस मुकाबले में दोस्तों फास्ट बॉलर को मिला नौ विकेट और स्पिनर्स को चार विकेट, जिसमें से फर्स्ट इनिंग में दोस्तों फास्ट बॉलर लिए चार विकेट और सेकेंड इनिंग में दोस्तों पाँच विकेट और स्पिनर्स को फर्स्ट इनिंग हो या सेकेंड इनिंग बराबर मदद मिल रही है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको दोनों बॉलर्स पर फोकस करना है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं डायरेक्ट यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड के ऊपर। तो दोनों टीम्स के बीच अभी तक आईपीएल के इतिहास में तीन मुकाबले हुए हैं और तीनों का तीनों मुकाबला लखनऊ ही जीती है। और पिछले साल जो हुआ था एक रन से दोस्तों लखनऊ जीती थी। तो कांटे की टक्कर तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा देखने को मिलेगी, क्योंकि इस सीजन कोलकाता भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे फॉर्म में है और लगातार दोस्तों तीन मुकाबले जीतने के बाद पिछला मुकाबला चेन्नई से हार कर आ रही है और लखनऊ भी दोस्तों पिछला मुकाबला हार कर आ रही है दिल्ली कैपिटल से, ये तो आपको पता ही होगा। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं इस मुकाबले में क्या रहेगी कोलकाता नाइट राइडर की प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आपको ओपनिंग करते हुए फिलिप सॉल्ट के साथ सुनील नारायण दिखेंगे, फिर A Raghuvanshi, Shreyas Iyer, Venkatesh Iyer, Rinku Singh, Andre Russell, Ramandeep Singh, Mitchell Starc, Vaibhav Arora, फिर वरुण चक्रवर्ती और अंकुल रॉय। और यहाँ पर हर्षित राणा अगर फिट होते हैं तो आपको खेलते हुए दिखेंगे और स्टार्टिंग में वैभव अरोरा और मिचेल स्टार्क आपको बॉलिंग कराते दिखेंगे और आखिरी ओवर में एंड्रे रसल और मिचेल स्टार्क। अब इसके बाद बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो उससे पहले मैं आप सभी को बोल दूँ कि जो लोग भी अभी तक टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फटाफट से जुड़ जाइए। यहाँ पर आपको टॉस के बाद स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की बिल्कुल फ्री में टीम मिलेगी और लिंक मैंने दिया है दोस्तों इंस्टाग्राम का भी, तो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर कोलकाता नाइट राइडर के सारे बैट्समैन के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो पिछले मुकाबले में देखा जाता टॉप ऑर्डर से फिलिप सॉल्ट जीरो पर आउट हो गए थे, सुनील नारायण अच्छी पारी खेले थे सत्ताईस रन की। तो दोनों ओपनर्स की बात करें तो अच्छे फॉर्म में है, भले ही फिलिप सॉल्ट पिछले मुकाबले में जीरो पर आउट हो गए हों, तो इनके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं क्योंकि विकेट कीपर में आपको और ज़्यादा अच्छे ऑप्शन देखने को मिलेंगे लखनऊ की तरफ से। तो फिलिप सॉल्ट को आप लोग एक टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, आप लोग को अच्छा खासा पॉइंट्स दिलाकर जाएंगे। बाकी दोस्तों मिडल ऑर्डर से बात करें तो ए रघुवंशी पिछले मुकाबले में चौबीस रन की पारी खेले थे और उससे पहले चौवन रन की, तो ये भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। और श्रेयस अय्यर भी दोस्तों पिछले मुकाबले में चौंतीस रन की पारी खेले, उससे पहले अट्ठारह रन की, फिर उनचालीस रन नॉट आउट। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा कि टॉप ऑर्डर के चारों बैट्समैन को आपको अपनी टीम में रखना ही रखना है। और अगर आप लोग एक बैट्समैन को नहीं लेना चाहते हैं तो फिलिप सॉल्ट और ए रघुवंशी दोनों में से आप एक को लेकर चल सकते हैं। और लो ऑर्डर से बात करें तो वेंकटेश अय्यर उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, पिछले मुकाबले में भी फ्लॉप हो गए और ज़्यादातर इनको उतना मौका नहीं मिल रहा है। और रिंकू सिंह का भी बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है और इस ग्राउंड पर रिंकू सिंह का तो रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहा है, लेकिन जब कोलकाता की टीम टॉस हारती है तब आप लोग रिंकू सिंह को ले सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर एंड्रू रसल को तो एज अ ऑलराउंडर आप लोग लेकर चलेंगे ही, जो कि पिछले मुकाबले में दस रन की पारी खेलें। और रमनदीप सिंह बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, पिछले मुकाबले में तेरह रन की पारी खेलें, तो इनको आपको केवल ग्रैंड लीग में ही लेकर चलना है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन से। तो यहाँ पर आप सभी को देखने को मिलेगा कि दोस्तों जो कोलकाता के बॉलर्स हैं पिछले मुकाबले में मात्र दो ही बॉलर को विकेट मिली, वैभव अरोरा को दो विकेट मिली और सुनील नारायण को एक विकेट। तो इन इस मुकाबले में दोस्तों आप लोग मिचेल स्टार्क, रसल और सुनील नारायण पर फोकस कर सकते हैं, क्योंकि मिचेल स्टार्क की बात करें तो अभी तक दोस्तों चार मुकाबले में तीन मुकाबले में विकेट ले रहे हैं, लेकिन जब भी विकेट लेते हैं तो अच्छा खासा विकेट लेते हैं। तो इस मुकाबले में इनके ऊपर आप लोग थोड़ा बहुत फोकस कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही महंगे खिलाड़ी हैं, तो हो सके इस मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस कर जाएं अपने होम ग्राउंड पर। बाकी एंड्रू रसल और सुनील नारायण कंटिन्यूअस अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी, तो इन दोनों को आपको लेकर ही चलना है, सेफ ऑप्शन रहेंगे। और बाकी वैभव अरोरा पर ज़्यादा कोई फोकस नहीं कर रहा है, लेकिन रिसेंट के तीन मुकाबले में वैभव अरोरा छः विकेट ले चुके हैं। तो इस मुकाबले में दोस्तों वैभव अरोरा हमारे ट्रम्प प्लेयर रहेंगे, इनको आप लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में ले सकते हैं। बाकी वरुण चक्रवर्ती की बात करें तो कंटिन्यूअस विकेट नहीं लेने के कारण हम लोग इनको भी केवल ग्रैंड लीग में ही लेंगे। और अंकुल रॉय की बात करें तो ये भी कंटिन्यूअस विकेट नहीं ले रहे हैं, तो ये भी ग्रैंड लीग के लिए ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। और हर्षित राणा अगर खेलते हैं तो रिसेंट परफॉर्मेंस इनका बहुत ही अच्छा है, तो हर्षित राणा का तो आपको लेकर ही चलना है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं लखनऊ के सारे प्लेयर्स के यहाँ पर क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आपको ओपनिंग करते हुए के एल राहुल, क्विंटन डिकॉक दिखेंगे, फिर Devdutt Padikkal, Marcus Stoinis, Nicholas Pooran, Ayush Badoni, Krunal Pandya, Naveen ul Haq, Yash Thakur, Ravi Bishnoi, Arshad Khan और एम सिद्धार्थ। स्टार्टिंग में नवीन उल हक और अरशद खान बॉलिंग कराते दिखेंगे और आखिरी ओवर में नवीन उल हक और यश ठाकुर। अब बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले ओपनर्स की बात करें तो पिछले मुकाबले में दोनों ओपनर्स अच्छे फॉर्म में दिखे थे। के एल राहुल उनचालीस रन की पारी खेले थे और क्विंटन डिकॉक उन्नीस रन की, और दोनों का स्ट्राइक रेट दोस्तों डेढ़ सौ प्लस था। तो इस मुकाबले में दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ये जो ग्राउंड है बहुत ही छोटा ग्राउंड है, तो इस मुकाबले में आप लोग हाई स्कोरिंग मैच एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो आपको टॉप ऑर्डर के ही बैट्समैन पर ज़्यादा फोकस करना है। बाकी देवदत्त पडिक्कल दोस्तों अभी तक पाँच मुकाबले में देख सकते हैं कि एक भी मुकाबले में दस से भी ऊपर स्कोर नहीं बनाने पाए हैं, तो इनको आपको केवल और केवल ग्रैंड लीग में ही लेकर चलना है। और आप लोग चाहें तो ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं। रिसेंट में उनचास उनसठ रन और इक्यावन रन की भी पारी खेल करा रहे हैं।
तो देवदत्त पडिक्कल आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं इस मुकाबले के लिए। उसके बाद मार्कस स्टोनिस की बात करें और निकलस पूरन, तो इन दोनों को आपको अपनी टीम में रखना है। भले ही दोस्तों दोनों बैट्समैन पिछले मुकाबले में फ्लॉप हो गए हों, लेकिन इस मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं क्योंकि ये बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड है। और पिछले मुकाबले में तो दोस्तों निकलस पूरन जीरो पर आउट हो गए हों, लेकिन उससे पहले बत्तीस रन, चालीस रन, बयालीस रन और चौंसठ रन की पारी खेले हैं। तो मार्कस स्टोनिस भी अर्धशतक लगाकर आ रहे हैं रिसेंट के मैचेस में और निकलस पूरन भी, तीन दोनों को आपको अपनी टीम में लेकर चलना है। बाकी आयुष बदोनी को पिछले मुकाबले में ज़्यादा मौका इसलिए मिला था क्योंकि मिडल ऑर्डर पूरी तरीके से फ्लॉप हो गया था पिछले मुकाबले में, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा। तो आयुष बदोनी केवल ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, जो कि पिछले मुकाबले में पचपन रन की पारी खेले हैं। अब इसके बाद बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन से। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि दोस्तों पिछले मुकाबले में तीन बॉलर को विकेट मिली, रवि बिश्नोई को दो विकेट मिली और नवीन उल हक को और यश ठाकुर को। तो इस मुकाबले में आप लोग के लिए दोस्तों बेस्ट ऑप्शन रहेंगे यहाँ पर यश ठाकुर, जो कि दोस्तों रिसेंट के तीन मुकाबले में सात विकेट ले चुके हैं दोस्तों, तो इनको तो आपको लेना ही लेना है। बाकी नवीन उल हक भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे जो कि कंटिन्यूस विकेट ले रहे हैं। और अगर आप लोग एक स्पिनर लेना चाहते हैं तो दोस्तों रवि बिश्नोई और कुणाल पांड्या दोनों में से एक को ले सकते हैं, क्योंकि कुणाल पांड्या भी ठीक ठाक फॉर्म में थोड़े पिछले मुकाबले में महंगे साबित हो गए थे, लेकिन इस ग्राउंड पर हो सके इनको विकेट मिल जाए। तो आप लोग के लिए यश ठाकुर, नवीन उल हक सेफ ऑप्शन रहेंगे और रवि बिश्नोई, कुणाल पांड्या ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए। बाकी मार्कस स्टोनिस को तो आप लोग एज अ बैट्समैन ही लेकर चलिएगा और अरशद खान की बात करें तो केवल ग्रैंड लीग के लिए। अब ये तो होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं की प्लेयर्स के ऊपर। तो कोलकाता की तरफ से इस मुकाबले में जो हमारे की प्लेयर रहेंगे Sunil Narine, Shreyas Iyer, Andre Russell, Rinku Singh और मिचेल स्टार्क। और लखनऊ की तरफ से जो हमारे रहेंगे K L Rahul, Quinton de Kock, Nicholas Pooran, Marcus Stoinis और यहाँ से दोस्तों यश ठाकुर। अब तो ये तो होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस और की प्लेयर से बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग की टीम देखेंगे दोस्तों, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बस यही बोलना चाहूँगा कि चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। तो सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन से बात करते हैं, यहीं पर आप सभी को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रही होगी। तो सबसे पहले हम लोग के एल राहुल और क्विंटन डिकॉक को लेकर चलेंगे, जो कि पिछले मुकाबले में डेढ़ सौ के ऊपर से स्ट्राइक रेट के साथ दोस्तों बैटिंग किए थे और अच्छे फॉर्म में दिखे थे, भले ही दोस्तों अपनी पारी को लंबी नहीं करने पाए। बाकी निकलस पूरन को यहाँ पर हम लोग लेकर चलेंगे मिडल ऑर्डर से, जो कि दोस्तों पूरे सीजन बहुत ही अच्छा बैटिंग किए, भले ही पिछले मुकाबले में जीरो पर आउट हो गए हों। और यहाँ से हम लोग फिलिप सॉल्ट को भी लेकर चलेंगे, क्योंकि दोस्तों फिलिप सॉल्ट और निकलस पूरन ऐसे खिलाड़ी हैं दोनों टीम्स की तरफ से जो कि बहुत ही तेज़ी से रन बनाते हैं। और जब पिछला मुकाबला फिलिप सॉल्ट इस ग्राउंड पर खेले थे तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किए थे हैदराबाद के खिलाफ। अब इसके बाद बैटिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आप सभी को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रही होगी, लेकिन यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है दोस्तों। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग श्रेयस अय्यर को लेकर चलेंगे, जो कि दोस्तों सेकेंड डाउन आएंगे बैटिंग करने। तो यहाँ पर दोस्तों श्रेयस अय्यर अच्छे फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में तीस प्लस स्कोर किए।
और नीचे से दोस्तों यहाँ पर हमारे ट्रंप प्लेयर जो रहेंगे इनको लेकर चलेंगे यहाँ पर ए रघुवंशी, जो कि दोस्तों पिछले दो मुकाबले से बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। स्टार्टिंग में दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे था, लेकिन रिसेंट के दो मुकाबले में इनको कोलकाता की टीम फर्स्ट डाउन बैटिंग करने भेज रही है। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, हमारे ट्रंप प्लेयर रहेंगे इस मुकाबले के लिए। बाकी आप चाहें तो इनकी जगह पर रिंकू सिंह को भी ले सकते हैं, जो कि नीचे आएंगे बैटिंग करने। अब ऑलराउंडर सेक्शन से बात की जाए तो यहाँ पर आपको बेस्ट ऑलराउंडर देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले सुनील नारायण और एंड्रू रसल को लेकर चलेंगे, जो कि कोलकाता की तरफ से बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। खास करके सुनील नारायण जो कि हमारे सेफ ऑप्शन भी रहेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए। उसके बाद यहाँ पर मैं मार्कस स्टोइनिस को लेकर चलूँगा, क्योंकि जरूरत पड़ने पर ये बॉलिंग भी कराते हैं और पिछले मुकाबले में भी बॉलिंग कराए थे, भले इनको विकेट ना मिली हो। और रिसेंट में दोस्तों 58 रन की शानदार पारी भी खेल के आ रहे हैं जब जरूरत पड़ती है टीम को तो। और इस मुकाबले में तो आपको टॉप ऑर्डर के बैट्समैन पर खासा फोकस तो करना ही है। उसके बाद दोस्तों नीचे से बात करें तो कोई ऑलराउंडर को मैं यहाँ पर नहीं लूँगा। अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों यहाँ पर मैं दो बॉलर को लेकर चलूँगा। तो आपके पास ऑप्शन है, या तो आप लोग यहाँ पर दोस्तों यश ठाकुर नहीं तो नवीन उल हक को ले सकते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ पर यश ठाकुर इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि रिसेंट के दोस्तों तीन मुकाबले में ये सात विकेट ले चुके हैं। और वहीं दोस्तों यहाँ पर आप लोग एक काम कर सकते हैं, कोलकाता की तरफ से मिचेल स्टार्क को ना लेकर वैभव अरोरा को ले सकते हैं, क्योंकि वैभव अरोरा का रिसेंट परफॉर्मेंस देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा है। रिसेंट के दो मुकाबले जो ये खेले हैं एटी फाइव पॉइंट और दोस्तों सिक्सटी फाइव पॉइंट दिए हैं, तो बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। और मिचेल स्टार्क का तो परफॉर्मेंस तो आप लोगों को पता ही है दोस्तों, पूरे तीन मुकाबले में फ्लॉप हुए हैं और मात्र एक ही मुकाबले में इकहत्तर का पॉइंट दिए हैं दोस्तों। तो आप लोग मिचेल स्टार्क की जगह पर वैभव अरोरा को ले सकते हैं, जो कि मैं आपको बता दे रहा हूं। तो ये दोस्तों रहेगी यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन। दो मैंने बॉलर लिया है, तीन यहाँ पर ऑलराउंडर, दो बैट्समैन और एक विकेट कीपर। और इस टीम में दोस्तों आप लोग एक बदलाव ये कर सकते हैं, या तो फिलिप सॉल्ट, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर ए रघुवंशी की जगह पर रिंकू सिंह को ले सकते हैं, नहीं तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर एक और बॉलर मिचेल स्टार्क को ले सकते हैं। तो ये टीम हमारी कॉम्बिनेशन बन सकती है। लेकिन वो तो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, तो टेलीग्राम लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, क्योंकि इस ग्राउंड पर टॉस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मायने रखेगा। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारे कप्तान रहेंगे वो सुनील नारायण रहेंगे, क्योंकि इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को तो मदद मिलती ही है। साथ में दोस्तों इस ग्राउंड पर पिछला मुकाबला जब खेले थे तो बहुत ही शानदार बैटिंग किए थे। और वाइस कैप्टन दोस्तों यहाँ पर हम लोग जो लेकर चलेंगे के एल राहुल को, क्योंकि दोस्तों के एल राहुल पिछला दो मुकाबले से शानदार परफॉर्मेंस किए हैं, देख सकते हैं तीन मुकाबले में लगातार ड्रीम टीम में ये शामिल हैं। तो यहाँ से दोस्तों हमारे रहेंगे के एल राहुल वाइस कप्तान और कैप्टन यहाँ पर सुनील नारायण। और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा। और मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। अब बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर आगे ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहने वाली हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू। यहाँ पर मैंने छः प्लेयर लिया है दोस्तों कोलकाता की तरफ से, क्योंकि ये इनका होम ग्राउंड है। भले ही दोस्तों हेड टू हेड में कोलकाता एक भी मुकाबला नहीं जीती हो, लेकिन ये ऐसा दिल्ली के साथ भी हुआ था, दिल्ली एक भी मुकाबला नहीं जीती थी लेकिन इस सीजन जीत गई। उसी तरह यहाँ पर कोलकाता भी जीत सकती है क्योंकि ये इनका होम ग्राउंड है। वहाँ पर मैंने तीन विकेट कीपर लिया है दोस्तों लखनऊ की तरफ से, एक विकेट कीपर फिलिप सॉल्ट मैंने कोलकाता की तरफ से लिया है, दो मैंने बैट्समैन लिया है जो कि टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है कोलकाता के।
रसल यहाँ पर दोस्तों मैंने लिया है, सुनील नारायण हमारे वाइस कप्तान रहेंगे मार्कस स्टोनिस को, और बॉलिंग मैंने यश ठाकुर और यहाँ पर मिचेल स्टार्क और वैभव अरोरा दोनों में से आप किसी को ले सकते हैं। दूसरी टीम की बात करें तो ये हमारी ग्रैंड लीग की टीम है और आप सभी को स्पेशल टीम तो मिलती ही है दोस्तों ग्रैंड लीग की, तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि उस वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो इस टीम में मैंने क्या किया कि कैप्टन दोस्तों मैंने यहाँ पर क्विंटन डिकॉक को किया क्योंकि ये लेफ्टी बैट्समैन है और इस ग्राउंड पर इनको मदद मिल सकती है, और वाइस कैप्टन मैंने रसल को किया है। और इस टीम में मैं दोस्तों ए रघुवंशी की जगह पर यहाँ पर दोस्तों नवीन उल हक को लिया हूँ और बाकी दोस्तों मैंने वैभव अरोरा और रवि बिश्नोई को इस टीम में रखा है। मैं बाकी मेरे तीनों ऑलराउंडर वही रहेंगे। बाकी दोस्तों मैंने यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज किया और बॉलिंग में मैं यहाँ पर चेंजेस कर रहा हूँ। तो ये रहेगी दोस्तों यहाँ पर हमारी ग्रैंड लीग की टीम जो कि हमारे कप्तान रहेंगे क्विंटन डिकॉक और वाइस कैप्टन एंड्रू रसल। तो इस वीडियो में दोस्तों आप सभी का बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का वीडियो देखने के लिए।